नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना न्यूस एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ चबी आए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी ख़बर की और राजगर छेत्र के सभी राशन डीवों में अभी तक सस्ती डालों की सप्लाई नहीं पहुँची है इसके कारण राजगर विकास खंड की 33 पंचैतों और एक नगर पंचैत के करीब 12,000 राशनकार धारकों को अभी सस्ती डालों के लिए इंतजार करना होगा खादियवा मापूर्टी विभाग ने ये सुनिश्चित कर रखा है कि डीपों में सस्ती डारों पर मिलने वाला खादे सामान 10 तारिक तक पहुँच जाए राशनकार धारकों को चना डाल, मूंग, मलका और मार्श की डाल सस्ती डारों पर दी जाती है वर्टमान में राशनकार धारकों को चना डाल, एपीयल परिवार को 36 रुपए किलोग्राम और बीपीयल को 26 रुपए प्रती किलोग्राम, मूंग डाल, एपीयल परिवार को 74 और बीपीयल परिवार को 64 रुपए, मलका डाल, एपीयल परिवार को 73 और बीपीयल को 63 रुप दाल 100 रुपय और चना दाल 70 रुपय किलोग्राम के हिसाब से महंगी दरों पर खरीदनी पड़ रही है इस कारण गरीब लोगों को घर चलाने में परिशानी छेलनी पड़ रही है खाद्या पोटी विभाग राजगर के निरिक्षक पदम देव शर्मा ने बताया कि मई महिन फूड एंड स्प्लाई राजगर जैसा कि आप सभी जानते है कि मई महा में जो है वो हमारे गोडाउन में दाले नहीं पहुंची इसका मुख्य कारण जो है अभी जो सरकार एंड से जो है ओडर वो बहुत लेट होगे इवन की दिल्ली से जहां से स्प्लाई होती है दालों हमारे गोडाउन में दाले वो तीन तरह की दी जारही है एक चना है एक माश है और एक जो हैं मलका है इन दालों के रेट जो हैं वो बदलते रहते हैं इस वार शायर नए रेट आ जाएं तो इस जैसे ही हमें दाले पहुंच जाएगी उसके रेट डिसाइड होगे सभी को बता दिया जाएगा